नमस्कार, मैं हूं सत्यपाल और आप देख रहे हैं CWB Hindi News. Shaka Samvat 1946, Vikram Samvat 2081, आज वैशाख मास के कृष्ण पक्ष की द्वितीय तिथि और दिन गुरुवार है। तदनुसार अंग्रेजी तारीख 25 अप्रैल सन 2024। सबसे पहले आज के मुख्य समाचार। आंतरिक मूल्यांकन में ज्यादा अंक लेना होगा बड़ी चुनौती, हरियाणा बोर्ड ने बनाया नया पैटर्न। आर्मी पब्लिक स्कूल हिसार में आई काउंसलर के पदों पर भर्ती, बताएंगे पूरी update. Cashless medical card download कर पाएंगे दो लाख तिरसठ हजार कर्मी, मुख्य सचिव ने आयुष्मान हरियाणा अथॉरिटी को लिखा पत्र। हरियाणा में अब पेंशन और सेवानिवृत्ति के लिए जूझ रहे कर्मचारियों के लिए बड़ी खुशखबरी, हाईकोर्ट ने सरकार को दिया ये नया आदेश। सचखंड श्री हुजूर साहिब नांदेड़ और मुंबई की ट्रेनों में राहत, Kisan Andolan के कारण एक सौ बावन ट्रेनें प्रभावित। भाजपा ने 27 अप्रैल को महेंद्रगढ़ जिले के अटेली विधानसभा हलके में आयोजित होने वाली विजय संकल्प रैली को स्थगित किया। विधायक सीताराम यादव के अनुसार नई तारीख का ऐलान होगा जल्द। हरियाणा के स्कूलों में नहीं होंगे एडमिशन, गैर मान्यता प्राप्त विद्यालयों के लिए हाईकोर्ट का आदेश, शिक्षा अधिकारी ने की छापेमारी। वीवीपैट वेरिफिकेशन पर सुप्रीम कोर्ट ने फैसला सुरक्षित रखा, कहा चुनाव कंट्रोल नहीं कर सकते, डेटा के लिए इलेक्शन कमीशन पर भरोसा करना होगा। रामदेव बालकृष्ण ने विज्ञापन केस में दूसरा माफीनामा छपवाया। सुप्रीम कोर्ट ने कहा था कि साइज ऐसा न हो कि माइक्रोस्कोप से पढ़ना पड़े। कोटक महिंद्रा बैंक नए क्रेडिट कार्ड जारी नहीं कर सकेगा, ऑनलाइन खाते खोलने पर भी रोक लगी, खामियों को दूर नहीं कर रहा था बैंक। और कप्तान ऋषभ पंत और अक्षर पटेल की 50 के सहारे दिल्ली कैपिटल्स ने आईपीएल 2024 में गुजरात टाइटंस को सीजन के 40वें मुकाबले में टाइटंस को 4 रन से मात दी। और अब खबरें विस्तार से। भारतीय मौसम विभाग यानी आईएमडी के एक बुलेटिन में कहा गया है कि अगले दो दिन तक ओडिशा, पश्चिम बंगाल, सिक्किम, कर्नाटक में तेज हीटवेव चल सकती है। वहीं बिहार, झारखंड, आंध्र प्रदेश, तेलंगाना, रायलसीमा, तमिलनाडु, उत्तर प्रदेश, कोंकण में भी हीटवेव चलेंगी। तो वहीं त्रिपुरा, केरल, महाराष्ट्र, कर्नाटक, तमिलनाडु, असम, मेघालय, कोंकण, गोवा, आंध्र प्रदेश में उमस रहेगी। राजस्थान के बाड़मेर, जालोर में तापमान चालीस डिग्री सेल्सियस को पार कर गया है। तो वहीं छब्बीस अप्रैल को राजस्थान के उन्नीस जिलों में बादल छाने के साथ आंधी चल सकती है। कुछ जगहों पर हल्की बारिश हो सकती है। नॉर्थ ईस्ट के तीन राज्यों की बात करें तो असम, मेघालय और मिजोरम में तेज बारिश होगी। इस बार जून से सितंबर तक मानसून सामान्य से बेहतर रहेगा। मौसम विभाग यानी आईएमडी के अनुसार 104 से लेकर 110 फीसदी के बीच बारिश को सामान्य से बेहतर मानता है, जो कि फसलों के लिए अच्छा संकेत है। हरियाणा में मौसम विभाग के अनुसार इस सप्ताह के अंत तक मौसम में बार बार बदलाव आता रहेगा। आने वाले सप्ताह में आसमान साफ होने की संभावना है, जिससे कि तापमान में तेजी से वृद्धि दर्ज की जाएगी। आर्मी पब्लिक स्कूल हिसार में हेल्थ एंड वेलनेस टीचर के पदों पर भर्ती की जा रही है। सभी इच्छुक उम्मीदवार इन पदों के लिए अपने आवेदन भेज सकते हैं। आपको बता दें कि इन पदों के लिए महिला व पुरुष दोनों वर्गों के उम्मीदवार अपने आवेदन कर सकते हैं। यह भर्ती फिक्स टर्म के आधार पर की जा रही है। आवेदन करने की आखिरी तारीख 26 अप्रैल 2024 है। काउंसलिंग में सर्टिफिकेट या डिप्लोमा के साथ मनोविज्ञान में स्नातक और वेलनेस शिक्षक या परामर्शदाता के रूप में तीन साल का अनुभव होना चाहिए। आयु सीमा के बारे में ज्यादा जानकारी के लिए आधिकारिक विज्ञापन देखें। इन पदों पर उम्मीदवारों को ऑफलाइन आवेदन भेजने होंगे।
हरियाणा विद्यालय शिक्षा बोर्ड यानी एचबीएसई ने एक तरफ जहां पास फार्मूला में आंतरिक अंकों को जोड़कर 33 प्रतिशत अंक लाने वालों को उत्तीर्ण करने का फार्मूला अपनाकर परीक्षार्थियों की राह सरल यानी आसान बना दिया है, तो वहीं आंतरिक मूल्यांकन में अब ज्यादा अंक लेना परीक्षार्थियों के लिए एक चुनौती भी होने वाला है। आंतरिक मूल्यांकन अंकों के लिए बोर्ड ने एक नया पैटर्न तैयार किया है। इसके तहत अब विद्यार्थियों को आंतरिक मूल्यांकन में अच्छे अंक लेने के लिए न सिर्फ प्रोजेक्ट बनाने होंगे, बल्कि क्लासरूम गतिविधियों में भाग लेने के साथ साथ अधिक से अधिक कक्षा में हाजिरी भी देनी होगी। इसके अलावा छह माही परीक्षा और टेस्ट के अंक भी जोड़े जाएंगे। इसके अतिरिक्त अब विद्यार्थियों की क्षमता मापन पर फोकस रखते हुए प्रतिस्पर्धात्मक प्रश्न ज्यादा पूछे जाएंगे। प्रश्न पत्र में इनकी संख्या तीस से बढ़ाकर पचास प्रतिशत करने की योजना बनाई गई है। वहीं बोर्ड विशेषज्ञों की राय और सुझावों के बाद कक्षा नौवीं से लेकर बारहवीं तक प्रश्न पत्रों में बड़ा बदलाव करने की तैयारी है। हरियाणा के दो लाख तिरसठ हजार कर्मचारियों के लिए एक बड़ी खबर है। आपको बता दें कि राज्य के कर्मचारी अब स्वयं कैशलेस मेडिकल कार्ड डाउनलोड कर पाएंगे। कर्मचारी आयुष्मान मोबाइल ऐप पर पंजीकृत करके पोर्टल से कार्ड डाउनलोड करने में सक्षम होंगे। हालांकि पहले कर्मचारियों को यह आश्वासन दिलाना होगा कि स्वयं का और परिवार के सदस्यों के आधार कार्ड समेत पूरी जानकारी डीडीओ से चेक होने के बाद मानव संसाधन प्रबंधन प्रणाली यानी एचआरएमएस पोर्टल पर अपडेट है। परिवार पहचान पत्र भी एचआरएमएस से मिलता हुआ होना चाहिए। पोर्टल पर वीडियो देखने के बाद कर्मी आसानी से स्वयं रजिस्ट्रेशन करके अपना कार्ड डाउनलोड कर पाएंगे। हरियाणा में बीजेपी से गठबंधन टूटने के बाद दुष्यंत चौटाला की जननायक जनता पार्टी यानी जेजेपी के सामने कई तरह की चुनौतियां खड़ी हो गई हैं। प्रदेश अध्यक्ष निशान सिंह समेत कई अन्य वरिष्ठ नेता पार्टी का दामन छोड़ चुके हैं। आज और कल की बात करें तो दुष्यंत चौटाला की जजपा को दो दो बड़े झटके लगे हैं, जिनकी भरपाई करना बहुत मुश्किल है। वहीं कई अन्य विधायक भी दुष्यंत चौटाला से खासे नाराज चल रहे हैं, जिनकी भी बहुत जल्द पार्टी छोड़ने की संभावना नजर आ रही है। गुलाचीका विधानसभा सीट से जजपा विधायक ईश्वर सिंह के बेटे ने डेयरी डेवलपमेंट कोऑपरेटिव फेडरेशन के चेयरमैन पद से इस्तीफा देने के साथ ही पार्टी से भी इस्तीफा दे दिया है। वहीं उनके पिता भी बीजेपी से गठबंधन टूटने के बाद बगावती तेवर दिखा रहे हैं। फिलहाल चर्चाएं जोरों पर है कि बहुत जल्द पूरा परिवार कांग्रेस पार्टी में घर वापसी करेगा। विधायक ईश्वर सिंह के कांग्रेस के दिग्गज नेत्री कुमारी शैलजा के साथ अच्छे संबंध रहे हैं। इसराना विधानसभा क्षेत्र से जजपा के टिकट पर चुनाव लड़ चुके दयानंद उरलाना ने भी दुष्यंत चौटाला को गुड बाय बोल दिया है। उन्होंने मुख्यमंत्री Nayab Saini की अध्यक्षता में भारतीय जनता पार्टी यानी बीजेपी ज्वाइन कर ली है। किसानों की सुविधा के लिए सरकार द्वारा निर्धारित न्यूनतम समर्थन मूल्य यानी कि छप्पन सौ पचास रुपए प्रति क्विंटल की दर से रेवाड़ी व बावल स्थित नई अनाज मंडी में सरसों की सरकारी खरीद की जा रही है। गांव में रोस्टर के अनुसार खरीद की जा रही है। किसानों से सरसों की सरकारी खरीद 27 अप्रैल तक रेवाड़ी व बावल स्थित नई अनाज मंडी में की जाएगी। एसडीएम एवं प्रशासक मार्केट कमेटी रेवाड़ी ने बताया कि 27 अप्रैल तक किसानों की सरसों की उपज निर्धारित एमएसपी पर खरीदी जाएगी। किसानों से अपील है कि वे अपनी सरसों की फसल को अच्छे से सुखाकर व साफ करके अपने गाँव के रोस्टर के अनुसार सुबह नौ बजे से लेकर शाम पाँच बजे तक लेकर आए। जिन किसानों ने मेरी फसल मेरा ब्यौरा पर अपना पंजीकरण करवाया है वे ही किसान अपनी सरसों की फसल लेकर आए, ताकि किसानों को अपनी सरसों बेचने में कोई परेशानी न हो। गेट पास पाने के लिए किसानों को अपना आधार कार्ड साथ लेकर आना होगा।
देश भर में हो रहे लोकसभा चुनाव को लेकर सभी राजनीतिक दल अपनी अपनी तैयारियों को अंतिम रूप देने में जुटे हुए हैं। इसी कड़ी में हरियाणा में जहां भारतीय जनता पार्टी सभी 10 लोकसभा सीट पर अपने उम्मीदवार घोषित कर चुकी है, तो वहीं बाकी अन्य दल भी अपने प्रत्याशियों की लिस्ट जारी करने में लगे हुए हैं। गुरुग्राम लोकसभा सीट पर बहुजन समाज पार्टी यानी बीएसपी ने अपने उम्मीदवार के नाम का ऐलान कर दिया है। बीएसपी केंद्रीय प्रभारी रणधीर सिंह ने बताया कि पार्टी ने गुरुग्राम लोकसभा सीट से विजय खटाना को अपना प्रत्याशी बनाया है। वो सोहना के दमदमा गाँव के रहने वाले हैं और पूर्व में गाँव के सरपंच भी रह चुके हैं। फिलहाल वो पार्टी में गुरुग्राम जिला अध्यक्ष की जिम्मेदारी भी संभाल रहे हैं। उनके सामने बीजेपी के दिग्गज नेता राव इंद्रजीत सिंह चुनावी रण में होंगे। रणधीर बेनीवाल ने कहा कि बहुजन समाज पार्टी की मूल नीति समाज के प्रत्येक वर्ग में पिछड़ों और दलितों व दबे कुचले लोगों को सशक्त और समृद्ध बनाकर देश की मुख्य धारा में लाना है। गरीबों और पिछड़ों का उत्थान करना पार्टी की सबसे बड़ी प्राथमिकता रहेगी। हरियाणा में पेंशन और सेवानिवृत्ति के लिए जूझ रहे कर्मचारियों के लिए एक बड़ी राहत भरी खबर सामने आई है। मानव संसाधन विभाग ने इस संबंध में सभी प्रशासनिक सचिवों, विभागाध्यक्षों, बोर्ड निगमों के प्रबंध निदेशक और मुख्य प्रशासक, मंडलायुक्तों और उपायुक्तों से एक सप्ताह के अंदर सेवानिवृत्ति लाभ और पेंशन के लंबित सभी मामलों की जानकारी मांग ली है। बता दें कि हरियाणा में कर्मचारियों की संख्या का बड़ा आंकड़ा लंबी कानूनी लड़ाई के बावजूद आज भी सेवानिवृत्ति के लाभ से वंचित है। संबंधित विभागों ने विभिन्न कारणों से उनकी पेंशन सहित अन्य लाभ रोक रखे हैं। कुछ मामले तो बीस साल से भी ज्यादा लंबे समय से पेंडिंग पड़े हुए हैं, जिनमें से कुछ मामलों में तो कर्मचारियों की मृत्यु तक हो चुकी है और अब उनके परिजन बकाया राशि पाने के लिए संघर्षरत है। वहीं पंजाब एंड हरियाणा हाईकोर्ट पहले ही आदेश जारी कर चुका है कि सेवानिवृत्ति लाभ और पेंशन के लंबित मामलों की सुनवाई हर रोज होगी। हाईकोर्ट ने सरकार को तीन सप्ताह में रिपोर्ट सौंपने का आदेश जारी किया है। हरियाणा में रेल यात्रियों के लिए एक और अच्छी खबर सामने आई है। देश की राजधानी दिल्ली से चलकर रेवाड़ी जंक्शन तक सफर करने वाली एक स्पेशल ट्रेन का राजस्थान के बांदीकुई जंक्शन तक अस्थायी तौर पर विस्तार कर दिया गया है। यात्रियों की अतिरिक्त भीड़ भाड़ को देखते हुए रेलवे द्वारा यह अहम फैसला लिया गया है। इस स्पेशल ट्रेन का बांदीकुई जंक्शन तक विस्तार होने से हरियाणा और राजस्थान दोनों ही राज्यों के लोगों को फायदा पहुंचेगा। रेवाड़ी और आसपास के क्षेत्र के लोगों को बांदीकुई तक एक और अतिरिक्त ट्रेन की सुविधा मिलने वाली है। इस ट्रेन के संचालन का मेहंदीपुर बालाजी मंदिर जाने वाले श्रद्धालुओं को भी लाभ मिलेगा, क्योंकि यह मंदिर बांदीकुई रेलवे स्टेशन के नजदीक पड़ता है। वहीं अलवर, रेवाड़ी और गुरुग्राम से नौकरी पेशा या फिर अन्य किसी काम के लिए रोजाना दिल्ली आवागमन करने वाले यात्रियों को भी इस सुविधा का लाभ होगा। ट्रेन नंबर जीरो चौवालीस निन्यानवे दिल्ली बांदीकुई स्पेशल ट्रेन 25 अप्रैल से 31 मई तक दिल्ली से रवाना होकर बांदीकुई पहुंचेगी। रेवाड़ी से बांदीकुई के बीच ये ट्रेन बावल, हरसोली, खैरथल, अलवर, मालाखेड़ा, राजगढ़ व बसवा स्टेशन पर दोनों दिशाओं में ठहराव करती हुई जाएगी। हरियाणा में कांग्रेस के लोकसभा प्रत्याशियों की लिस्ट जारी करने को लेकर पेंच फंसा हुआ है। इससे कार्यकर्ताओं में भी मायूसी बनी हुई है। वहीं पूर्व मुख्यमंत्री मनोहर लाल खट्टर ने भी चुटकी लेते हुए कहा कि कांग्रेस पार्टी जल्द अपने उम्मीदवार चुनावी रण में उतारे, क्योंकि एक तरफा कुश्ती में मजा नहीं आ रहा है। रोहतक से दीपेंद्र हुड्डा और सिरसा से कुमारी शैलजा को छोड़कर और कोई भी टिकट का दावेदार अपने लोकसभा क्षेत्र में चुनाव प्रचार नहीं कर रहा है, क्योंकि उन्हें उम्मीद नहीं है कि उनके आका उन्हें टिकट दिला ही पाएंगे या फिर नहीं। कांग्रेस हाईकमान द्वारा बनाई गई सभी कमेटियों की रिपोर्ट भी अब फेल हो चुकी है। राष्ट्रीय अध्यक्ष मल्लिकार्जुन खड़गे भी इस संबंध में कोई फैसला नहीं कर पाए, तो अब राहुल गांधी हरियाणा में लोकसभा उम्मीदवारों की सूची जारी करने पर अंतिम निर्णय लेंगे। हरियाणा में लोकसभा चुनाव के लिए नामांकन दाखिल करने का शेड्यूल उनतीस अप्रैल से लेकर छह मई तक रहेगा।
रेलवे ने यात्रियों और सचखंड श्री हुजूर साहिब जाने वाली श्रद्धालुओं की परेशानी को देखते हुए दो जोड़ी ट्रेनों को अमृतसर तक संचालित करने के निर्देश जारी किए हैं। इनमें ट्रेन नंबर 12903 और 12904 Mumbai Amritsar Mumbai golden temple mail और 12715 और 16 श्री हुजूर साहिब नांदेड़ अमृतसर नांदेड़ सचखंड एक्सप्रेस शामिल है। पिछले छह दिनों से यह ट्रेनें बीच रास्ते में रेलवे स्टेशन पर रद्द की जा रही थी। इसमें गोल्डन टेम्पल मेल को निजामुद्दीन तो वहीं सचखंड एक्सप्रेस को अम्बाला में रद्द करके पुनः चलाया जा रहा था। इन ट्रेनों के गंतव्य स्टेशन से चलने के कारण यात्रियों विशेषकर श्रद्धालुओं को काफी राहत मिली है। Kisan Andolan के सातवें दिन 148 ट्रेनों का संचालन प्रभावित रहा है। इस दौरान अड़सठ ट्रेनों को रद्द किया गया तो वहीं चौहत्तर ट्रेनों को बदले हुए मार्ग से चलाया गया। वहीं पांच ट्रेनों को बीच रास्ते रद्द तो वहीं पांच का पुनः संचालन किया गया। हरियाणा में लोकसभा टिकटों में देरी को लेकर कांग्रेस में घमासान मच गया है। भिवानी महेंद्रगढ़ से टिकट कटने की चर्चाओं के बीच विधायक पूर्व सांसद श्रुति चौधरी ने सोशल मीडिया पर एक पोस्ट डाली कि यहां से डी नाम का उम्मीदवार हारेगा। इससे चर्चा शुरू हो गई कि श्रुति का निशाना उनके खिलाफ कांग्रेस टिकट के दावेदार राव दान सिंह से है। हालांकि बवाल मचते ही श्रुति ने लिखा कि यहाँ डी का मतलब धर्मवीर यानी भाजपा के कैंडिडेट से है। हालांकि तब तक कांग्रेस के भीतर भी इसको लेकर हंगामा मच गया, जिसके बाद श्रुति चौधरी ने पूरी पोस्ट डिलीट कर दी। दूसरा बवाल गुरुग्राम सीट को लेकर मचा। यहाँ से टिकट के दावेदार कैप्टन अजय यादव हैं, लेकिन राज बब्बर को उम्मीदवार बनाने की चर्चा है। इस पर कैप्टन अजय यादव ने पहली बार चुप्पी तोड़ी। उन्होंने कहा कि राज बब्बर से मुझे कोई तकलीफ नहीं है, हर आदमी को चुनाव लड़ने का अधिकार है, लेकिन क्या राज बब्बर ने पांच साल गुरुग्राम में पसीना बहाया? टिकट वितरण में देरी से कांग्रेस को नुकसान हो रहा है। उन्होंने यहां तक कह दिया कि फिल्म स्टार लाना ही है तो फिर रणबीर या ऋतिक रोशन को लेकर आओ। हरियाणा के पूर्व सीएम एवं करनाल सीट से लोकसभा उम्मीदवार मनोहर लाल खट्टर ने बुधवार को जेजेपी के जनरल सेक्रेटरी दिग्विजय चौटाला पर कोई भी टिप्पणी करने से मना कर दिया। उनका कहना था कि चौटाला इस मामले को तूल देना चाहते हैं। दरअसल सीएम Nayab Saini और पूर्व Cm Khattar ने पूर्व डिप्टी सीएम Dushyant Chotala पर लगे घोटालों के आरोपों पर जांच करवाने की बात कही थी। इसके जवाब में दुष्यंत के भाई दिग्विजय चौटाला ने सीएम Nayab Saini पर सवाल उठाते हुए बयान दिया था कि नारायणगढ़ के माफिया की भी जाँच करवा लेनी चाहिए, वहाँ के कितने बजरी माफिया, कितने रेत माफिया हैं, उनकी भी जाँच होनी चाहिए। चौटाला के इस बयान पर अब पूर्व Cm Khattar ने कहा कि मुझे इसे लेकर कोई टिप्पणी नहीं करनी है, नहीं इसका कोई जवाब देना है, क्योंकि चौटाला इस तरह के मामले को तूल देना चाहते हैं। बता दें कि हरियाणा के पूर्व मुख्यमंत्री मनोहर लाल खट्टर ने रेवाड़ी के कोसली में मीडिया से बात करते हुए कहा था कि पूर्व डिप्टी सीएम Dushyant चौटाला दोषी हुए तो बख्शेंगे नहीं, जो भी दोषी होगा उस पर कार्रवाई जरूर होगी और निर्दोष को घबराने की जरूरत नहीं है। रेल मंत्रालय ने सब इंस्पेक्टर यानी एग्जीक्यूटिव के पदों पर भर्ती निकाली है। उम्मीदवार official website RPF Indian railways dot G O V dot in पर जाकर आवेदन कर सकते हैं। फॉर्म में करेक्शन के लिए 24 मई तक का मौका दिया जाएगा। एजुकेशनल क्वालिफिकेशन की बात करें तो ग्रेजुएशन की डिग्री होनी चाहिए। आयु सीमा 18 वर्ष से लेकर 28 वर्ष के बीच होनी चाहिए। सैलरी पैंतीस हजार चार सौ रुपए प्रति माह तय की गई है। फीस की बात करें तो सामान्य ओबीसी के लिए पांच सौ रुपए रखी गई है, तो वहीं एस सी एस टी, पूर्व सैनिक, महिला, अल्पसंख्यक या फिर आर्थिक रूप से पिछड़े वर्ग के लिए ढाई सौ रुपए फीस तय की गई है। यह परीक्षा नब्बे मिनट यानी एक घंटा तीस मिनट के लिए आयोजित की जाएगी। हर गलत उत्तर के लिए हर प्रश्न के कुल अंकों में से एक तिहाई अंक काट लिए जाएंगे।
भारतीय शेयर बाजार में लगातार चौथे कारोबारी दिन तेजी देखने को मिली है। सेंसेक्स 114 अंक चढ़कर तिहत्तर हजार आठ सौ बावन के स्तर पर क्लोज हुआ, तो वहीं निफ्टी में भी चौंतीस अंक की तेजी दिखाई दी और ये बाईस हजार चार सौ दो के स्तर पर क्लोज हुआ। सबसे ज्यादा तेजी मेटल शेयरों में दिखाई दी। IT और ऑटो में गिरावट देखने को मिली। सोने की कीमतों में बढ़त देखने को मिली है। दस ग्राम चौबीस कैरेट सोना दो सौ अट्ठाईस रुपए महंगा होकर इकहत्तर हजार आठ सौ छब्बीस रुपए का हो गया है। वहीं एक किलोग्राम चांदी की बात करें तो छह सौ अस्सी रुपए सस्ती हुई है और ये अस्सी हजार छह सौ सतासी रुपए प्रति किलोग्राम के स्तर पर बिक रही है। दिल्ली की बात करें तो दिल्ली में दस ग्राम बाईस कैरेट सोने की कीमत छियासठ हजार सात सौ पचास रुपए और दस ग्राम चौबीस कैरेट सोने की कीमत बहत्तर हजार आठ सौ रुपए पहुंच गई है। आज खबरों में बस इतना ही। देखते रहिए आपका अपना हरियाणा का सबसे बेहतरीन news channel CWB Hindi news. नमस्कार। इसी आशा के साथ आपका दिन शुभ रहे।